सो, REDINGTON का चार्ट का स्ट्रक्चर मैं देख रहा हूँ तो चार्ट का स्ट्रक्चर ठीक ठाक बना हुआ है। 180 के आसपास थोड़ा हल्का सा सेलिंग यहाँ पर देखने को मुझे मिल रहा है, बट बड़ी टाइम फ्रेम का अगर मैं चार्ट का स्ट्रक्चर देखता हूँ तो चार्ट का स्ट्रक्चर ओके है, कोई इतना प्रॉब्लम है नहीं। और इवेंचुअली स्टॉक के अंदर थोड़ा 180 के आसपास से थोड़ा सेलिंग आ सकता है, बट ज़्यादा स्टॉक्स नीचे नहीं जाएगा। सो, मेरे हिसाब से ये स्टॉक के अंदर है ना बाय ऑन डिप्स अगर हमें करना है तो हम ज़रूर से बाय ऑन डिप्स कर सकते हैं। Every decline is a buying opportunity in Redington. तो मैं यहाँ पर जिस तरह का आपको सजेशंस दे रहा हूँ उसी तरह से आपको काम करना है। और मैं थोड़ी लॉन्ग टर्म की एडवाइस यहाँ पर दे रहा हूँ, तो मैं आपको थ्री स्लॉट्स के अंदर बाय करने का रिकमेंडेशंस देता हूँ यहाँ पर। तो REDINGTON का जो करंट मार्केट प्राइस है 175 के आसपास जो स्टॉक का प्राइस चल रहा है, यहाँ पर ही एटलीस्ट 30% क्वांटिटी आप बाय कर लो। अनदर 30% क्वांटिटी आपको बाय करना है समवेयर अराउंड 168 रुपीज़ के आसपास, समवेयर अराउंड 168 रुपीज़ के आसपास। और बाकी का 40% क्वांटिटी आपको बाय करना है समवेयर अराउंड 162 के आसपास। और फिर क्लोजिंग बेसिस के ऊपर आपको एक स्टॉप लॉस मेंटेन करना होगा, वो है 156 रुपीज़ का। सो REDINGTON का चार्ट का स्ट्रक्चर काफ़ी अच्छा है और इवेंचुअली 180 के आसपास थोड़ा हर्डल्स आएगा, थोड़ा स्टॉक डाउनफॉल दिखाएगा, उसके बाद स्टॉक्स ऊपर बढ़ना स्टार्ट किया तो आप लोग समझ लीजिए 200 के पार जाना तय है, करेक्ट। तो आने वाले दिनों में आपको लाइफ टाइम हाई इस स्टॉक के अंदर देखने को मिलेंगे, ये मेरा स्ट्रॉन्ग कन्विक्शन है। तो ये स्टॉक को बाय ऑन डिप्स अगर आपको करना है, जो लेवल्स बताए हैं वो लेवल्स के आसपास ही किसी को भी उसी स्लॉट उसी परसेंटेज के अलोकेशन के साथ बाय करना हो सिस्टमेटिक तरीके से, तो लॉन्ग टर्म के लिए आप जरूर से बाय कर सकते हो। तो जिस तरह से बताया है उस तरह से आप लोग काम जरूर से कीजिएगा दोस्तों।